अगर युद्ध बढ़ता है तो इसका असर धनतेरस और शादियों में सोने की खरीदारी पर पड़ना तय है।
अगर युद्ध बढ़ेगा तो सोना मुझे यहाँ से अस्सी हज़ार, पचासी हज़ार।
सोने के भंडार में भारत हुआ जापान से आगे। सोना व चांदी खरीदने वालों के लिए आई जरूरी खबर। यदि आप भी शादी विवाह के लिए सोने व चांदी के गहने बनवाना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखा जाए तो पिछले कुछ दिनों से लगातार सोने व चांदी के दामों में उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। ऐसे में यदि आप भी शादी विवाह के लिए सोना खरीदना चाहते हैं या फिर आपको सोने व चांदी में निवेश करना है तो आपके लिए जरूरी खबर है, क्योंकि एक बार फिर से सोने व चांदी के दामों ने बड़ा इतिहास रचा है। यकीन मानिए सोने के दामों ने 27 सालों का रिकॉर्ड तोड़ा है। वहीं इतना ही नहीं, चांदी के दामों में भी भारी बदलाव आया है। चलिए जान लेते हैं आज भारतीय सराफा बाजार के अनुसार 18 कैरेट, 22 कैरेट और 24 कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज 1 तोला सोने का ताजा भाव क्या है। लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करके वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव हैं। दोस्तों देखा जाए तो लगातार सोना व चांदी खरीदने वाले परेशान हैं और दुकानदार भी हैरान हैं। आखिर सोने व चांदी में क्या हो रहा है? किसी दिन सोने व चांदी के दाम नीचे आते हैं तो किसी दिन फिर से सोने व चांदी के दाम ऊपर देखने को मिलते हैं। ऐसे में देखा जाए तो एक बार फिर से चांदी के दामों में बड़ा बदलाव आया है, क्योंकि आज एक ग्राम चांदी का भाव बानबे रुपए अट्ठाईस पैसे है, आठ ग्राम चांदी का भाव सात सौ अड़तीस रुपए छब्बीस पैसे है, दस ग्राम चांदी का भाव नौ सौ बाईस रुपए तिरासी पैसे है, सौ ग्राम चांदी का भाव नौ हजार दो सौ अट्ठाईस रुपए तीन पैसे है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव बानबे हजार दो सौ तिरासी रुपए है। ऐसे में आपको बता दें इस सप्ताह लगातार चांदी महंगी हुई है और आज भी एक किलो चांदी में छह सौ तिरासी रुपए की शानदार तेजी आई है। वहीं यदि आप सब जानना चाहते हैं सोने के दामों में तेजी क्यों आ रही है और सोना व चांदी कब सस्ता होगा तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो एक सबसे बड़ी खुशखबरी हम सभी भारतीयों के लिए है कि सोने का भंडार जो है जापान से ज्यादा अब भारत के पास हो चुका है। जी हां, आपको बता दें अभी तक भारत जापान से पीछे था, लेकिन इसी साल भारत ने जापान को पछाड़ दिया है। अब भारत के पास सोने का भंडार जापान से ज्यादा है। वहीं देखा जाए तो सोने की कीमतों में ऐतिहासिक तेजी देखने को मिली है। एमसीएक्स पर सोना सतहत्तर हजार छह सौ के पार निकल गया है। तीन महीने में सोना दस हजार रूपए से ज्यादा महंगा हो चुका है। यकीन मानिए तीन महीने के भीतर सोना दस हजार रूपए से ज्यादा महंगा हुआ है। वहीं महीने भर में छह प्रतिशत से ज्यादा सोने में तेजी आई है। वहीं देखा जाए तो पिछले साल की अपेक्षा इस साल सोना 22 प्रतिशत से ज्यादा बढ़ा है, मतलब सोने के दाम पिछले साल की अपेक्षा 22 प्रतिशत महंगे हो गए हैं। वहीं ग्लोबल मार्केट में भी दाम सत्ताईस सौ सत्ताईस डॉलर के ऊपर जा चुके हैं। देखा जाए तो लगातार सोने के दामों में तेजी आ रही है और आपको बता दें, ग्राहक के साथ साथ सराफा व्यापारी भी परेशान हैं, क्योंकि कभी वो ज्यादा में सोना बाई कर लेते हैं, सोना सस्ता हो जाता है, और कभी कम में बाई करते हैं, सोना महंगा हो जाता है। वहीं देखा जाए तो इस साल ग्लोबल मार्केट में भी सोना 700 डॉलर से ज्यादा महंगा हो चुका है। दोस्तों, देखा जाए तो ऐसा नहीं कि सिर्फ भारत में सोना महंगा हो रहा है, सभी देशों में सोने के दाम बढ़ रहे हैं। वहीं सोने के दामों में लगातार तेजी क्यों आ रही है, इसका कारण आपको बता दें, अमेरिका में चुनाव के नतीजों को लेकर अनिश्चितता बढ़ रही है। कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के बीच कांटे की टक्कर है। वहीं देखा जाए तो अगला कारण है, ईसीबी ने तीसरी बार ब्याज दरों में कटौती की है। साथ ही जानकार बताते हैं, अगले महीने फेड बैंक ऑफ इंग्लैंड से दरों में कटौती की उम्मीद की जा रही है। ये भी एक कारण है कि सोने के दामों में तेजी आ रही है। वहीं देखा जाए तो जियोपॉलिटिकल टेंशन के कारण भी लोग सुरक्षित सोने में निवेश मानते हैं, इसलिए लगातार सोने में निवेश कर रहे हैं और सोने के दाम बढ़ रहे हैं। चलिए अब जान लेते हैं आज अठारह कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। आज अठारह कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव बासठ सौ सत्तर रूपए है और दस ग्राम सोने का भाव बासठ हजार सात सौ रूपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज बाईस कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। उससे पहले आप सभी कमेंट में ये जरूर बताएं, जिस तरह से लगातार सोने के दाम बढ़ रहे हैं, क्या ऐसे में आम इंसान को सोना खरीदना बंद कर देना चाहिए जिससे सोने की मांग में गिरावट आए और सोने के दाम सस्ते हों? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, क्योंकि आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पचहत्तर सौ पचपन रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव साठ हजार चार सौ चालीस रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव पचहत्तर हजार पाँच सौ पचास रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख पचपन हजार पाँच सौ रुपए है। दोस्तों, देखा जाए तो इस हफ्ते लगातार सोने में तेजी आई है और आज भी 10 ग्राम में 550 रुपए सोना महंगा हुआ है। चलिए अब जान लेते हैं आज 24 कैरेट यानी शुद्ध सोने के क्या भाव हैं। आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव सतहत्तर सौ इकतालीस रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव इकसठ हजार नौ सौ अट्ठाईस रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव सतहत्तर हजार चार सौ दस रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख चौहत्तर हजार एक सौ रुपए है। साथ ही आपको बता दें, इस वीडियो में जो भी भाव बताए गए हैं और आपके शहर के भाव से दो से तीन हजार रुपए का अंतर आ सकता है, क्योंकि इस भाव पर तीन प्रतिशत जीएसटी नहीं लगा है।